नौश कर दोस्तों ऐसा करता हूं ठीक होंगे दोस्तों अगर आप लोगों के पास टाइम नहों तो जब टाइम हो तब वीडियो देखा करें परन्त वीडियो को पूरा देखा करें जब वीडियो पूरा देखेंगे तभी आपके समझ में आएगा अने था आप समझ नहीं प समझो मैं बोल क्या रहा हूं और फाइदे की बात बोलता हूं ऐसा नहीं नुक्सान की देखो मैं पहले ही बताया था यह मेरे ब्लोग का चैनल है इस पर ट्रैबलिंग ब्लोग क्यूंकि मैं खुड एक ड्राइवर हूं और क्रेप्शन की जहां बाते आएगी मैं इस वीडिय वीडियो में डालूंगा तो इसके लिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखा करें ध्यान से और चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर कमेंट यह भी करना चाहिए आपकी जिम्मेदारी है फर्ज है आपका भाई हूं इसके लिए बोल रहा हूं दोस्तों कल हमने वीडियो बनाया था सिर्डी में किस तरह करेफ्शन होता है पुलिस वाले नव बजनीक बाद जब नुटरी खुलती है खड़े हो जाते हैं सव सो रुपया वसोलने के लिए तब ही जाने देंगे नहीं तो जाने नहीं देंगे फिर बाइपास घूम के जाओ ड्राइबर भी क्या सो सब में जो देखके अंजान बने हैं क्यूंकि बहुत सवारे अंधे प possession किसे के ऊपर कमेंट नहीं कर रहा हूं लेकिन सच बोल रहा हूं तो दोस्तों यही आल राजस्थान का जो भी ड्राइबर भाई उधर जाते हैं कि ड्राइबर भाई क्या सभी जो भी उदर आने जाने वाले यह वहां के रहने वाले लोग है उनको मालुम है एक जिले में कितना आयटीयों खड़ा होता है है सो रुपए दो सो तीन सो इंट्री है आर्टियों की दो निकलो गाड़ी भगा दिये थोड़ा सा गलती कर दिये तो यूता भी खाओ मारेंगे चालान भी काडेंगे तो यह सब बाते हैं दोस्तों इसके लिए मैं वीडियो डाल रहा था अखिर में क्रेप्शन के लिए जि लेकिन नुकसान कितना यह कभी आपने सोचा यह है सारी समस्या का जड़ यही है खम लोग यह नहीं सोचते बस थोड़ा सा मेरा फायदा हो गया बस हम समझ लेते हैं कि हम तो फायदे में हैं ने-णी इससे देश बरबाद हो रहा हमा बरबाद हो रहे हैं आने वाली हमारी आपकी पीड़ी बरवाद हो रही इसलिए दोस्तों करेफशन की जहां बात आए एक साथ खड़े हो जाओ इमानदारी से कमाना खाना सीखो हमेशा सुखी रहोगे मैं इसलिए वीडियो बना रहा था और दूसरी बात दोस्तों राजस्थान की जो कह रहा हूं अब बताइए यहां जिम्मेदार कौन है यह सरकारी जो कर्मचारी है जो एक करेफशन करते हैं इनकी 50,001,001,001 होती है फिर भी इनका पेट नहीं भरता ऐसा सोचना है पबलिक का ऐसा नहीं है पेट सब का भरता है भया दिहारी जो मजदूरी करता है उसका भी पेट भर रहा है ठीक है यह क्या है इनको मौहरा बनाए जाता एक जर्या इनके पीछे बहुत-बड़ा गैंग होता है और भी लोग होते हैं वो इनसे करेफशन करवाते हैं उसुली करवाते हैं वो पैसा उसुल वाते है इन से तो इसमें तुभाई ये भी कमाएंगे और दबाव भी रहता है जो इनके पीछे हैं कोई इनके पीछे पावर होती है ना बताइए क्या सरकारों को नहीं दिखाई देता मैं किसी भी सरकार को नहीं कह रहा हूं राजस्थान का यह पुराना सिस्टम है मैंने सभी सरकारों में देखा है अगर आप सोचेंग मैं एक सरकार की बात कर रहा हूं नही पब्लिक अंधी है अभी थोड़ी सी बात पर भड़का देगा कोई सब लोग आ जाओगे रोड पे तोड़ फोड़ करने लगो गया तो बात यह है कि इस देश के जो लोग है ना वो समझना नहीं चाहे ते बातों को क्यों नहीं अभी देखो ना अब तक चिला रहे ते नागरिक हूं क्या अच्छा लगा मुझे क्या बुरा लगा वह बोल सकता हूं अगरी पत में चार साल ऐसे गुजर जाते हैं नुकड़ पे चाय पानी समोसा खाने में नव यूकों का कम से कम चार साल में 20 लाख रुपिया पाओगे रिटाइड फोजी कहलाओगे मान सम्म मिलेगा ठीक है छूट मिलेगी बहुत सारी जगा उस वीच लाख में आप कुछ भी कर सकते हो चार साल में कितना आप घर खर्च करोगे भया पांच लाख कर दोगे चार साल में नहीं कर पाओगे मैं मान के चलता हूं 15 लाख बचेगा पांच लाख रख लेना वभिस के लि मिलते हैं अगले विलोग में धन्यवाद